हेलो भाई लोग तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे थर्मोस्टेट के ऊपर। देखिए नॉर्मली लोगों को पता ही रहता है कि थर्मोस्टेट का काम क्या होता है, बट जिनको नहीं पता मैं उनको बता दूँ इसका क्या काम होता है। देखिए, यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से फिक्स किया होता है, जो ये आपका अपर होज जा रही रेडिएटर के पास है, एल्बो के पास यहाँ पर, ठीक है। देखिए थर्मोस्टेट होता क्या है, तो ना एक ये वाल्व होता है जो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग क्लोज या फिर ओपन होता है, ठीक है। और बेसिकली इसका काम क्या होता है, तो ना ये इंजन को रेडिएटर से आइसोलेट या फिर कह सकते हैं कट ऑफ कर लेता है, जब तक कि इंजन ना अपना एक मिनिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर गेन नहीं कर लेता। अगर Thermostat Valve नहीं लगा होगा तो क्या होगा, कूलेंट की सप्लाई रेडिएटर से लगातार होते रहेगी, तो ऐसे में इंजन को वार्म अप होने के लिए ज़्यादा टाइम लगेगा। तो चलिए हम आपको ना इसको थोड़ा डिटेल में बताता हूँ, मतलब कुछ इस तरीके से बताने की कोशिश करता हूँ कि आपकी ईजिली समझ में आ जाए, ठीक है। तो देखिए, जैसे मैंने आपको पहले वीडियोज़ में बता रखा है, तो जब हम अपनी गाड़ी का इंजन स्टार्ट करते हैं ना, तो जो Thermostat Valve क्या करता है, जो कूलेंट होता है उसको रेडिएटर की तरफ जो फ्लो होता है उसको रोक देता है। कब तक? जब तक कि गाड़ी का एक ऑपरेटिंग टेम्परेचर मेंटेन नहीं हो पाता है, ठीक है। अगर यहाँ पर Thermostat Valve नहीं होगा तो क्या होगा, जो कूलेंट होगा वो लगातार रेडिएटर के थ्रू सप्लाई होते रहेगा, ठीक है। और रेडिएटर का काम होता है कूलेंट को ठंडा करना, उसकी हीट को एब्जॉर्ब करना। तो ऐसे में क्या होगा, जो गाड़ी का इंजन है उसके अंदर जो कूलेंट है वो तो ठंडा होते जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे में जो गाड़ी का इंजन होगा उसको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी या फिर ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है, अपना जो एक मिनिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर होता है उसको मेंटेन करना। अब देखिए यहाँ पर कई चीज़ें आ जाती हैं कि ये चीज़ गाड़ी के इंजन के लिए सही है या गलत है। तो देखिए अलग-अलग लोगों के अलग-अलग इस पर जो थॉट्स होते हैं वो हो सकते हैं, बट मैं एग्जाम्पल के साथ आपको बताता हूँ, ठीक है। ये किस तरीके से काम करता है, पहले एक एग्जाम्पल आपके साथ ये बता देता हूँ। देखिए होता किस तरीके से, मान लीजिए कोई दरवाज़ा है, ठीक है, आप एक तरफ हैं दरवाजे के, आपको दूसरी तरफ जाना है, तो Thermostat Valve को मान लीजिए वो दरवाज़ा है, ठीक है। तो आप तब तक दरवाजे के दूसरी तरफ नहीं जा सकते जब तक ये Thermostat Valve या फिर जो दरवाज़ा ये ओपन ना। अब कई लोग कमेंट करेंगे ना कि कूद कर चले जाएंगे, बट ये मान लीजिए दरवाज़ा है, कमरा है, छत भी लग गया, आप कहीं से नहीं जा सकते, बस एक ही रास्ता है Thermostat Valve के थ्रू जाने का, जो कि वो दरवाजे का काम करे, ठीक है। तो I hope आपके समझ में आया होगा, ठीक है। तो जैसे जैसे गाड़ी के जो इंजन का टेम्परेचर बढ़ेगा, एट मान लीजिए इस वाले जो Thermostat Valve का जो सेट टेम्परेचर है वो 82 है, ठीक है। तो जैसे ही गाड़ी का जो कूलेंट होगा उसका जो टेम्परेचर होगा, तो स्टार्टिंग से बता देता हूँ, आपने गाड़ी स्टार्ट करी है, आपकी गाड़ी का वार्म अप वाला प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। फिर आपकी गाड़ी का जैसे जो कूलेंट का जो टेम्परेचर होगा, अभी ये जो वार्म अप प्रोसेस हो रहा है इसमें कूलेंट है वो गाड़ी के अंदर ही घूम रहा है, ठीक है, मतलब रेडिएटर से कट ऑफ है, रेडिएटर के थ्रू वो पास नहीं हो रहा है, तो ठीक है। तो जैसे ही गाड़ी का जो टेम्परेचर है वो 82 के आसपास पहुंचा, ठीक है, और जो ये थर्मोस्टेट है ये ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। ये जैसे ओपन होगा तो कूलेंट का फ्लो होगा वो रेडिएटर के थ्रू होने लग जाएगा, और ऐसे ही आपकी गाड़ी का जो कूलेंट का जो हीट होगी वो रेडिएटर एब्जॉर्ब करने लग जाएगा। तो सिंपल सा प्रोसेस ये हुआ। तो अब अगर हम यहाँ पर इस Thermostat Valve को कई लोग निकाल देते हैं तो ऐसे में क्या होगा, मैं अभी ये चीज़ आपके साथ क्लियर कर देता हूँ। देखिए ऐसा होगा, आपकी गाड़ी रात भर खड़ी है, ठीक है, तो कोल्ड स्टार्ट मतलब कोल्ड स्टार्ट की भी कई सारी डेफिनेशंस हो सकती है। कोई कहता है कि काफ़ी लंबे टाइम से खड़ी गाड़ी को अगर बहुत टाइम बाद स्टार्ट किया जा रहा है तो उसको कोल्ड स्टार्ट कहते हैं, या कई लोग कहते हैं कि रात भर खड़ी गाड़ी को सुबह मॉर्निंग में फर्स्ट टाइम स्टार्ट किया जा रहा है तो उसको कोल्ड स्टार्ट कहते हैं, ठीक है। तो वो अलग टॉपिक है। आप मान लीजिए आपने रात भर गाड़ी खड़ी करी, आपने सुबह गाड़ी को कोल्ड स्टार्ट किया, तो ऐसे में अगर वहाँ पर Thermostat Valve नहीं होगा तो आपका जो जो कूलेंट होगा उसकी सप्लाई डायरेक्टली radiator के थ्रू हो जाएगी और कूलेंट होगा ठंडा होने लग जाएगा। तो ऐसे में गाड़ी के इंजन को वार्म अप होने में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसका एक डिसएडवांटेज ये हो सकता है कि अगर लगातार ये चीज़ गाड़ी के साथ हो रही है, Thermostat Valve निकला है तो ये चीज़ लगातार ही होगी और तो ये कहीं ना कहीं इंजन पे लॉन्ग टाइम पे एक बुरा असर ज़रूर डालेगा। और दूसरी चीज़ देखिए, जब गाड़ी हम स्टार्ट करते हैं तो जब आइडलिंग होती है गाड़ी की, वार्म अप होता है, उस ड्यूरेशन में जो आईएसी वाल्व होता है वो थोड़ा ज़्यादा आरपीएम प्रोवाइड कराता है, जिससे कि गाड़ी का जो वार्म अप का प्रोसेस होता है ना वो जल्दी पूरा हो जाए। तो ऐसे में क्या होगा, ये प्रोसेस लंबा हो सकता है, ठीक है। उसके अलावा ये ज़्यादा असर कहाँ पर डालता है, जहाँ मान लीजिए आप ऐसी जगह रह रहे हैं जहाँ काफ़ी ज़्यादा ठंड होती है या फिर बर्फ़ पड़ रही है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर देखिए अगर वहाँ पर तो आपकी गाड़ी को और लंबा लंबा टाइम लगेगा गाड़ी का वार्म अप प्रोसेस पूरा करने में। तो ऐसे में अगर Thermostat Valve नहीं होगा तो वो गाड़ी के इंजन पर और ज़्यादा इसका एक बैड इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो I hope कि ये जो बेसिक्स इन्फॉर्मेशन थी आपको समझ में आ गई होगी। इसके अंदर होता क्या, देखिए वैक्स फील्ड होता है ना, तो जैसे जैसे गर्म होता है तो जो इसमें पिस्टन होता है बीच में ये एक्सपेंड करने लग जाता है, ठीक है। मैं इसको आपको पूरा अच्छे से समझाता हूँ किस तरीके से काम करता है। मेरे पास एक वीडियो पड़ी है, एक्चुअली ये वीडियो ना थोड़ी पुरानी है, तो अगर ये आपको थोड़ा शेकी लगे या फिर थोड़ा अगर कम क्लियर लगे तो प्लीज़ इसको एडजस्ट कर लीजिएगा, बट ये वीडियो आप पूरी देखना, आपको अच्छे से पता लग जाएगा कि ये जो Thermostat Valve है काम किस तरीके से करता है। तो अभी Thermostat Valve को ना मैं आपको प्रैक्टिकली चेक करके दिखा देता हूँ काम किस तरीके से करता है। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया, इसमें होता क्या है, एक सिलेंडर होता है, सिलेंडर के अंदर वैक्स होती है, ठीक है। जैसे गाड़ी के अंदर कूलेंट का जो लेवल है वो गर्म होना स्टार्ट होगा, ठीक है, और इसके थ्रू पास होगा। तो ऐसे में क्या होगा, जैसे जैसे कूलेंट गर्म होते जाएगा वैसे वैसे इसको सेंस करेगा ये धीरे धीरे, ठीक है। इसका जो सेट टेम्परेचर होगा, मान लीजिए इसका 82 है, तो ठीक है, जैसे टेम्परेचर यहाँ तक पहुंचेगा तो सिलेंडर उसको सेंस करेगा और जो वैक्स होगा धीरे धीरे मेल्ट करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो जो मेल्टिंग वैक्स है वो क्या करेगा, जो रॉड है उसको आगे की तरफ पुश करेगा और जो सिलेंडर होगा वो ओपन हो जाएगा। Thermostat Valve है ये ओपन हो जाएगा और उससे जो कूलेंट का फ्लो होगा जो अभी तक ब्लॉक है, ठीक है, जो जैसे मैं आपको बता रहा था कि दरवाज़ा है वो बंद है, वो दरवाज़ा खुल जाएगा और कूलेंट का फ्लो वहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। और जैसे जैसे गाड़ी आपकी खड़ी होगी, आप गाड़ी ठंडी होने लग जाए, ठीक है, आपने गाड़ी खड़ी करी, कूलेंट ठंडा होने लग गया, तो ये धीरे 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 बंद हो जाएगा, जैसे कि इस वीडियो में आपको वीडियो में अच्छे से बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए इसको टेस्ट करने का सबसे अच्छा तरीका तो ये है कि आप उसको किसी उबलते हुए पानी में डालें। देखिए यहाँ पर हीट के साथ, मतलब डायरेक्ट कई लोग क्या करते हैं फ्लेम के साथ भी इसको करते हैं। देखिए वैसे करना नहीं चाहिए, बट सबका अपना अपना तरीका, उसमें कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन बेस्ट तरीका यही है कि इसको आप पानी में आप इसको इजीली चेक कर सकते हैं। अगर आपकी गाड़ी आप, मतलब आप ऐसा करिएगा मत, मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब मैं प्रैक्टिकल करके आपको दिखा रहा हूँ, आप ये चीज़ मत कीजिएगा, ठीक है। तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगा मत कीजिएगा, बाकी आपकी मर्जी, वैसे करना नहीं चाहिए ऐसा कुछ भी, ठीक है। ये बस एक आपको एग्जाम्पल देने के लिए, प्रैक्टिकल देने के लिए था, ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ, ठीक है। तो मैं इसको गर्म पानी मैंने डाल दिया, जैसे जैसे पानी का टेम्परेचर यहाँ पर बढ़ेगा वैसे वैसे क्या होगा, जो उसके पीछे जो पिस्टन है ना, ये आगे की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देगा और पीछे इसके एक रबर लगी हुई है, सील लगी हुई है रबर की, ठीक है।
तो जैसे जैसे टेम्परेचर है वो राइज हो रहा है, वैसे वैसे पिस्टन आगे की तरफ हो रहा है। एक एक टाइम ऐसा आएगा जब ये जो पिस्टन है पूरा खुल जाएगा और वहाँ पर जो कूलेंट का जो फ्लो होगा पूरा डायरेक्टली चालू हो जाएगा। और उसके बाद क्या होगा, ये प्रोसेस रिवर्स होगी। जैसे आप अपनी गाड़ी को खड़ी कर देंगे वैसे क्या होगा, ये जो प्रोसेस है ये रिवर्स प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाएगा। ठंडा होगा, ठंडा होने के साथ साथ जो पिस्टन होगा बंद होना स्टार्ट हो जाएगा। और लास्ट में जो रबर है यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए ये जो रबर है ना, ये इसको पूरी तरीके से क्लोज़ कर लीजिए। अब एक चीज़ यहाँ पर आती है, अगर कभी ये रबर कट जाए ना तो क्या होगा, आपको ये चीज़ पता नहीं चल रहा है, क्योंकि ये कूलेंट का जो फ्लो होगा ना धीरे धीरे वहाँ से चालू होने लग जाएगा। लेकिन एक चीज़ और है, अगर मान लीजिए कभी ये Thermostat Valve ख़राब हो जाए तो इस कंडीशन में क्या होगा, आपकी गाड़ी ओवरहीट होने लगेगी। अब रीज़न बताता हूँ ये क्यों होगा। जैसे मैंने आपको बताया कि जब मिनिमम टेम्परेचर पर गाड़ी पहुँच जाती है उसके बाद जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है, Thermostat Valve ये ओपन होता है। और अगर मान लीजिए कभी ये Thermostat Valve ख़राब हो जाए और स्टक हो जाए, ठीक है, खुले ही ना, तो क्या होगा, गाड़ी ओवरहीट होना स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि ये खुलेगा नहीं तो कूलेंट को आगे ठंडा होने के लिए रास्ता ही नहीं मिलेगा, अब रेडिएटर तक जाने के लिए रास्ता ही नहीं मिलेगा। ऐसे में क्या हो सकता है, जो टेम्परेचर सेंसर होता है वो सेंस करके फ़ैन को बार बार चला सकता है, लेकिन वो इतना काफ़ी नहीं होगा गाड़ी का जो टेम्परेचर होता है उसको मेंटेन करने के लिए। तो ऐसी कंडीशन में कई बार क्या होता है ना, जब थर्मोस्टेट ख़राब हो जाता है तो गाड़ी ओवरहीट होने लग जाती है। तो ठीक है, ये भी एक रीज़न रहता है, अगर कभी थर्मोस्टेट ख़राब हो जाए, गाड़ी ओवरहीट गाड़ी ओवरहीट हो जाए तो गाड़ी की ओवरहीटिंग का ये भी एक इशू रहता है। तो I hope मैंने बहुत सी चीज़ें आपके साथ शेयर करने की कोशिश करी, कुछ भी आपके काम में आया होगा। आज की वीडियो को इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।